जैगरू जी, शिव के विवाह का उपसंगहार, उनके द्वारा दक्षिना वित्रन, वर्वधू का कोबर और वास्भवन में जाना, महास्त्रियों का उनसे लोकाचार का पालन कराना, रती की प्रार्तना से शिव द्वारा काम को जीवन दान एवं वर्प्रदान, ब्रह्मा जी कहते हैं, नारत तदंतर मेरी आग्या पाकर महेश्वर ने ब्रामनों द्वारा अग्नी की स्थापना करवाई, और पार्वती को अपने आगे बिठा कर, वहां रिगवेद, यजुरवेद तथा सामवेद के मंत्रों द्वारा अग्नी में आहुतियां दी, ता लुकाचार का आश्रेले प्रसनता पूर्वक अग्नी देव की परिक्रमा की, नारत तदंतर शीव की आग्या से मुन्यों सहित मैंने शिवा शिव विवा का शेश कार्य प्रसनता पूर्वक पूरा किया, फिर उन दोनों दमपती के मस्तक का अभिशेक हुआ, ब्रामनों न उन्हें आदर पूर्वक ध्रूव का दर्शन कराया, तत पश्चात शिद्या लंभन का कारे हुआ, फिर बड़े उत्साह के साथ स्वस्ति वाचन किया गया, इसके पश्चात ब्रामनों के आग्या से शिव ने शिवा के सिर में सिंदूर दान किया, उस समय गिरिराज पर विराज मान हो, भक्तों के चित को आनंद देने वाली उत्तम शोभा पाने लगे, मुने तदंतर अद्भूत लीडा करने वाले उन नव दंपति ने मेरी आग्या पाकर अपने स्थान पर आश्च्व प्राशन किया, इस प्रकार विधी पूर्वक उस वेवाहिक यज्य के पून हो जाने पर भगवान शिव ने मुझे लोका स्रिष्टा ब्रह्मा को पून पात्र दान किया, फिर शंभू ने आचारे को गोदान किया, मंगल दायक जो बड़े-बड़े दान बताए गए हैं, वे भी सहर्ष संपन किये, तत्पश्चात उन्होंने बहुत से ब्र प्रितक प्रितक सौसो सुवन मुद्राएं दिये, करोडों रत्न दान किये और अनेक प्रकार के द्रव्य बाटे, उस समय सब देवता तथा दूसरे-दूसरे चरा-चर जीव मन में बड़े प्रसन हुए और जोर-जोर से जै-जैकार की ध्वनी होने लगी, सब और मांगल एक शब्द और गीत होने लगे, वाद्यों की मनोहर ध्वनी सब के आनन्द को बढ़ाने लगी, इसके बाद श्री विश्नु, मैं, देवता, रिशी तथा अन्य सब लोग गिरी राज से आग्या ले, बड़ी प्रसनता के साथ शीग्रही अपने अपने डेरे में चले आए उस समय हिमाले नगर की स्त्रियां अनन्द मगन हो शिव और पार्वती को लेकर कोवबर में गई, वहां उन सब ने आदरपूर्वक वर वधू से लोकाचार का संपाधन कराया, उस समय सब और पर्मानंद दायक महान उच्छा चा रहा था तदंतर वे स्त्रियां उन लोग कल्यानकारी दमपती को साथ ले परम दिव्य वास भवन में चगई और वहां भी प्रसनता पूर्वक लोकाचार का संपाधन किया इसके बाद गिरिराज के नगर की स्त्रियों ने समीप आकर मंगल कृत्य करके उन नव दमपती को केले ग्रह में पहुँचाया और जय ध्वनी करती हुई उनके गट बंधन की काट खोलने आदी का कार्य संपन किया उस समय उन्नूतन दमपती को देखने के लिए सोलह दिव्यनारियां बड़े आदर के साथ शिग्रता पूर्वक वहां आई उनके नाम इस प्रकार है सरस्वती, लक्ष्मी, सावित्री, गंगा, अदीती, शची, लोपा मुद्रा, अरुन्धती, अहल्या, तुलसी, स्वाहा, रोहिनी, पृत्वी, शत्रूपा, संग्या तथा रती ये देवांगनाए तथा मनोहारनी, देवकन्या, नाकन्या और मुनीकन्याए भी वहां आपहुची महां जितनी स्थियां उपस्थित थी, उन सब की गण्ना करने में कौन समर्थ है उनके दिये हुए रत्नमय सिंगासन पर भगवान शिव प्रसनता पूर्वक बैठे उस समय उन्होंने शिव से नाना प्रकार की विनोध पून बाते कही तदंतर प्रसन चित हुए महेश्वर ने अपनी पतनी के साथ मिष्टान भोजन और आच्मन करके कपूर डाला हुआ पान खाया इसी अवसर पर अनुकूल समय जान प्रसन हुई रती ने दीन वतसल भगवान शंकर से कहा भगवन पारवती का पानि ग्रहन करके आप अत्यांत दुल्लब सौभागे प्राप्त किया है बताईए मेरे प्राणनात को जो सर्वता स्वार्थ रहित थे आपने क्यों भस्म कर डाला अब यहां मेरे पती को जीवित कीजिए और अपने अंतह करण में काम संबंधी व्यापार को जगाईए आपको और मुझको जो समान डूप से वियोग जनित संता प्राप्त हुआ है उसे दूर कीजिए महेश्वर आपके इस विवा उद्सव में सब लोग सुखी हुए हैं केवल मैं ही अपने पती के बिना दुख में डूबी हुई हूँ देव शंकर प्रसन होईए और मुझे सनात कीजिए दीन बंधू परम प्रभू अपनी कही हुई बात को सत्य कीजिए चरा चर प्राणियों सहित तीनों लोकों में आपके सिवा दूसरा कौन है जो मेरे दुख का नाश करने में समर्थ हो ऐसा जान कर आप मुझे पर दया कीजिए दीनों पर दया करने वाले नाथ आप सब को अनंद प्रदान करने वाले अपने इस विवा उत्सव में मुझे भी उत्सव संपन बनाईए मेरे प्राणनाथ के जीवित होने पर ही अपनी प्रिया पार्वती के साथ आपका सुन्दर विहार परिपून होगा इसमें संशे नहीं हैं सरवेश्वर आप सब कुछ करने में समर्द हैं क्योंकि आप ही परमेश्वर हैं यहां अधिक कहने से क्या लाब सरवेश्वर आप शिग्र मेरे पती को जीवित कीजिए ऐसा कहकर रती ने गांट में बंदा हुआ कामदेव के शरीर का भस्म शम्बू को दे दिया और उनके सामने हानात हानात कहकर रोने लगी रती का रोधन सुनकर सरस्वती आदी सभी देवियां रोने लगी और अत्यन दीन वानी में बोली प्रभू आपका नाम भक्त वत्सल है आप दीन बंधू और द्या के सागर है अतहे काम को जीवन दान कीजिए और रती को उत्साहित कीजिए आपको नमस्कार है ब्रह्मा जी कहते हैं नारद उन सब की यह बात सुनकर महेश्वर प्रसन हो गए उन करुणा सागर प्रभू ने ततकाल ही रती पर कृपा की भगवान शूल पानी की अमृत्मई द्रिष्टी पढ़ते ही पहले जैसे रूप, वेश और चिन से युक्त, अद्भुत, मूर्ति धारी, सुन्दर काम देव उस भस्म से प्रकट हो गया अपने पती को वैसे ही रूप, आकृती, मंद, मुस्कान और धनुश्बान से युक्त देख रती ने महेश्वर को प्रनाम किया वह कृतार्थ हो गई, उसने प्राणनात की प्राप्ति कराने वाले भगवान शिव का अपने जीवित पती के साथ हाथ जोड़कर बारंबार स्तवन किया पत्नी सहित काम की हुई स्तुति को सुनकर हृदय हृदय भगवान शंकर अत्यंत प्रसन हुए और इस प्रकार बूले शंकर ने कहा मनोभव पत्नी सहित तुमने जो उस्तुति की है उससे मैं बहुत प्रसन हूँ स्वयम प्रकट होने वाले काम तुम वर मांगो मैं तुम्हें मनोवांचित वस्तु दूँगा शंभू का यह वचन सुनकर कामदेव महान आनंद में निमग्न हो गए और हाथ जोड़कर मस्तक जुका कर गदगदवानी में बोले कामदेव ने कहा देव देव महादेव करुणा सागर्ष प्रभू यदि आप मुझ पर प्रसन हैं तो मेरे लिए आनंद दायक होईए प्रभू पूरुकाल में मैंने जो अपराद किया था उसे शमा कीजिए स्वजनों के प्रती परम प्रेम और अपने चर्णों की भक्ती दीजिए कामदेव का यह कथन सुनकर परमेश्वर शिव प्रसन हो बोले बहुत अच्छा इसके बाद उन करुणा निदे ने हसकर कहा महामते कामदेव मैं तुम पर प्रसन हूँ तुम अपने मन से भय को निकाल दो भगवान विशनु के पास जाओ और इस घर से बाहर ही रहो तदंतर काम शिव जी को प्रणाम करके बाहर आ गया विशनु आदी देवताओं ने उसे आशिरवाद दिया इसके बाद भगवान शंकर ने उस वास भवन में पार्वती को बाएं बिठा कर मिश्टान भूजन कराया और पार्वती ने भी प्रसनता पूर्वक उनका मुह मीठा किया तदंतर वहां लोकाचार का पालन करते हुए आवश्य कृत्य करके मैना और हिम्वान की आग्याले भगवान शिव जन्वासे में चले गए मुने उस समय महान उत्स हुआ और वेद मंत्रों की ध्वनी होने लगी चारों और लोग सब प्रकार के बाजे बजाने लगे अरवाचीन वाद्य उन्ही के अंतरगत हैं उनके नाम इस प्रकार हैं तत, आनद, सुशिर और घन तत वह बाजा है जिसमें तार का विस्तार हो जैसे वीना, सितार आदी जिसे चम्डे से मड़ा कर कसा गया हो वह आनद कहलाता है जैसे ढोल, मृदंग, नगारा आदी जिसमें छेद हो और उसमें हवा भर कर स्वर निकाला जाता हो उसे सुशिर कहते हैं जैसे वंशी, शंक, विगुल, हर्मोनियम आदी कासे के जाँच आदी को घन कहते हैं जनवासे में अपने स्थान पर पहुँच कर शिव ने लोका चार वश मुनियों को प्रणाम किया श्री हरी को और मुझे भी मस्तक जुकाया फिर सब देवता आदी ने उनकी वंदना की उस समय वहां जैजैकार, नमसकार तथा समस्त विग्नों का नाश करने वाली शुबदाइनी वेद ध्वनी भी होने लगी इसके बाद मैंने भगवान विश्नु ने तथा इंद्र, रिशी और सिध आदी ने भी शंकर जी की स्तूती की गिरिजा नायक महेश्वर की स्तूती करके वे विश्नु आदी देवता प्रसनता पूर्वक उनकी यतोचित सेवा में लग गए ततपशात लीला पूर्वक शरीर धारन करने वाले महेश्वर शंभु ने उन सब को सम्मान दिया फिर उन पर मेश्वर की आग्या पाकर वे विश्नु आदी देवता अत्यंत प्रसन हो अपने अपने विश्राम स्थान को गए अध्याए उननचा से इक्यावन जै गुरु जै जै गुरु जै गुरु जै संगर जी ये चैप्टर के अंदर जैसे की रती की प्रात्ना से कामदेव जी जीवित हो गए और सारे संसार का कल्यान हुआ शिव जी के और पार्दी जी के विवाँ में जिस जिस ने भी भाग लिया जिस जिस ने भी उनको प्यार से अपना नमसकार प्रदान किया उन सब को शिव जी ने सुख दिया और सब का कल्यान किया शुक्राना गुरुजी, जै गुरुजी, ओम नमस्षिवाए, शिव जी सदा सहाए ओम नमस्षिवाए, गुरुजी सदा सहाए गुरुजी ने कहा कि महाशिवरात्री पे वो अपना एक-एक अंग अलग-अलग करतेते हैं और सारी संगत का कल्यान करते हैं ये वन ओफ ता मेजर फाइफ फेस्टिवल्स है जो कि गुरूजी के टाइम पर बहुत दूमधाम से सेलिबरेशन के रूप में मनाया जाता था आप सब को बहुत-बहुत-बहुत मुबारक हो अभी आज मंडे हुआ है और जुरात्री के दो दिन बाकी है सब अपने गुरूजी के साथ आप चुड़िए और उनकी और अरादना कीजिए जै गुरूजी